Welcome back to another video. आज मैं आपको एक बहुत ही खूबसूरत सी डिज़ाइनर kurti बनाना सिखाऊंगी। ये डिज़ाइन अपने ईद के ड्रेस पे भी बना सकते हैं। वीडियो को आपने लाइक एंड शेयर करना है। चैनल पे नए है तो चैनल को SUBSCRIBE कर दें। लोन का ये फैब्रिक है, टोटल साढ़े तीन मीटर है। edenrobe की ये शर्ट है। आपके पास जो फैब्रिक अवेलेबल हो, सिंपल या प्रिंटेड, आप इस डिज़ाइन को उस फैब्रिक पे बना सकते हैं। ढाई मीटर में भी ये डिज़ाइन आपका बन जाएगा। ये शर्ट का फ्रंट और बैक पार्ट है। फ्रंट साइड पे ये नेक एम्ब्रॉयडेड है और ये साइड से इसका बॉर्डर निकला है। मैं जो शर्ट बना रही हूँ इसकी लेंथ मैंने तैयार अठतीस इंच रखनी है, थर्टी एट इंच। आपने लेंथ अपने नाप के हिसाब से रखनी है। इसकी चौड़ाई मेरे पास टोटल तीस इंच थी फैब्रिक की, वो मैंने फोल्ड की है तो फोल्डेड ये मेरे पास पंद्रह इंच आ रही है। अगर आपके पास इतना ज़्यादा फैब्रिक नहीं है, सिंपल फैब्रिक पे आप बना रहे हैं तो नॉर्मल दामन अगर आपका बाईस इंच है तो उसमें आपने चार इंच एक्स्ट्रा ऐड करना है, क्योंकि हम पिंटिक्स डालेंगे तो वो चार इंच पिंटिक्स में कवर हो जाएगा। पिंटिक्स के लिए हमने निशान लगाने हैं। सेंटर में हमने तीन इंच का गैप छोड़ के ये निशान लगाना है। ऊपर तीरे से लेके नीचे तक मैं तीन तीन इंच तक निशान लगाऊंगी और स्केल की मदद से सीधी लाइन ड्रॉ कर लूँगी। ये सेंटर में छः इंच तक पैनल आ जाएगी और दोनों साइड पे हम दो दो पिंटिक्स डालेंगे। स्केल की मदद से जो सीधी लाइन ड्रॉ की है, यहाँ से फैब्रिक को ऐसे फोल्ड करना है और प्रेस कर लेना है। ये दो पिंटिक्स के लिए मैंने निशान लगा दिया है। दोनों साइड पे दो दो पिंटिक्स डालनी है। एक इंच का गैप छोड़ के मैं एक और निशान बना लूँगी इस तरीके की मदद से। इन दोनों को फॉलो करके हम पिंटिक्स डालेंगे। तो ऐसे आपने पहले इसको प्रेस कर लेना है ताकि आपकी दोनों साइड पे पिंटिक्स एक जैसी आए। सेंटर में छः इंच का गैप छोड़ के दोनों साइड पे दो दो पिंटिक्स के लिए निशान लगाए हैं। अब इनको फॉलो करके मैंने सिलाई लगानी है। पिंटिक्स हम बिल्कुल बारीक नहीं लगाएंगे, थोड़ी सी चौड़े वाली लगाएंगे। एक पिंटिक्स मैंने डाली है। अब सेम ऐसे ही मैंने बाकी की तीन पिंटिक्स भी डाल देनी है। ये दो दो पिंटिक्स मैंने लगा दी हैं। सेंटर में ढाई इंच का गैप छोड़ के मैंने दो दो पिंटिक्स और डालनी है। सेम वैसे ही मैंने निशान लगा दिए हैं इन पिंटिक्स के भी, उनको फॉलो करके मैं लगा दूंगी। बैक साइड पे भी मैं सेम इसी मेथड को फॉलो करके तीन तीन पिंटिक्स डालूंगी।
ऐसे पिंटिक्स डाल के मैंने फैब्रिक को प्रेस कर लिया है। इस तरह से आप देख सकते हैं दोनों साइड पे मैंने पिंटिक्स डाली हैं। बैक साइड पे मैंने पहले सेंटर में तीन पिंटिक्स डाली हैं, फिर तीन तीन इंच का गैप छोड़ के तीन तीन पिंटिक्स डाल दी हैं। ये आपको मैं इस तरह से दिखा देती हूँ। इस डिज़ाइन में मैंने बैक साइड पे पिंटिक्स डाली हैं। अब फ्रंट साइड को मैंने फोल्ड करके ऐसे बिछाना है। ये वाला जो साइड से बॉर्डर निकला था ये मैंने कट करना है। इसकी चौड़ाई तकरीबन ये डेढ़ इंच तक आ रही है। दोनों साइड से जब हम फैब्रिक को फोल्ड करके प्रेस करेंगे तो इसकी चौड़ाई हमारे पास एक इंच तक आ जाएगी। ये वाला जो बॉर्डर है बाकी का ये मैं दामन पे लगा दूंगी। इसको मैं दोनों साइड से ऐसे फोल्ड करके प्रेस कर लूँगी। प्रेस आपने लाजमी करना है फैब्रिक को ताकि लगाने में आसानी हो। दामन वाली साइड पे मैं नौ इंच तक निशान लगाऊंगी। ये निशान लगाने के बाद फैब्रिक को मैं ऐसे फोल्ड करके इस्त्री की मदद से निशान बना लूँगी। इस तरह से ये देखिए ऊपर जो पिंटिक्स का गैप है सेंटर में दो इंच तक, दो से ढाई इंच तक यहाँ से लेके हमने पट्टी को ऐसे फोल्ड करके लगाना है। तो ये पट्टी को मैंने दोनों साइड से फोल्ड करके प्रेस कर लिया है। पट्टी की एक साइड पे मैं शीटर लेस रखूँगी। अगर आप पट्टी और शीटर लेस इकट्ठा नहीं लगा सकते तो पट्टी के साथ पहले शीटर लेस अटैच कर लें। और ये जो पिंटिक्स के सेंटर में दो से ढाई इंच का गैप छोड़ा है इसके सेंटर में हम ये पट्टी लगाएंगे ऐसे। दामन से नौ इंच का गैप छोड़ के जो मैंने निशान बनाया था यहाँ से पट्टी को इस तरह से फोल्ड करके सिलाई लगानी है। ये कॉर्नर आपने सेम ऐसे ही फोल्ड करना है जैसे मैं कर रही हूँ। ऐसे जो इस्त्री की मदद से निशान बनाए उसको फॉलो करके सेंटर में पट्टी अटैच करनी है। अब ये पिंटिक्स के सेंटर से पट्टी को ऐसे फोल्ड करके शोल्डर तक सिलाई लगा लेनी है।
बॉर्डर के एक साइड पे शटर लेस लगा के मैंने सिलाई लगा ली है। अब मैंने ये वाला जो दूसरा कॉर्नर है इस पे भी सिलाई लगा लेनी है। पिंटेक्स के सेंटर में बॉर्डर वाली ये पट्टी इस डिज़ाइन में लगाई है। अब दामन पे मैं जॉइंट लेस के साथ बॉर्डर लगा लूँगी। फ्रंट और बैक दोनों साइड पे जॉइंट लेस के साथ बॉर्डर लगा दिया है। फ्रंट बैक को मैंने फोल्ड करना है। अब शर्ट की कटिंग करनी है। तीरा टोटल तैयार मैंने चौदह इंच रखना है, एक इंच उसमें ऐड करूँगी जो सिलाई में जाएगा। पंद्रह इंच बनता है, पंद्रह का हाफ साढ़े सात इंच पे निशान लगाया है और लंबाई में भी साढ़े सात इंच तक निशान लगाया है। अब एल शेप ड्रॉ करके मैं आर्म होल को राउंड शेप दूंगी। ये निशान आपने अपने नाप के हिसाब से लगाने हैं। अब चेस्ट से फिटिंग मैंने तैयार अठारह इंच रखनी है। अठारह में एक इंच एक्स्ट्रा ऐड करूंगी तो उन्नीस इंच बन जाएगा। उन्नीस का हाफ मैं साढ़े नौ इंच पे निशान लगा रही हूँ। अब लंबाई में कमर की सिलाई मैंने बारह इंच तक लगानी है तो ये बारह इंच तक निशान लगाऊंगी। अब फिटिंग मैंने तैयार पंद्रह इंच रखनी है। पंद्रह में एक इंच एक्स्ट्रा ऐड करूंगी सोलह, तो सोलह का हाफ में आठ इंच पे निशान लगाऊंगी। हिप से फिटिंग तैयार उन्नीस है तो उन्नीस में एक इंच एक्स्ट्रा ऐड करूंगी बीस इंच, बीस का हाफ दस पे निशान लगाऊंगी। अब ये वाले जो मैं निशान लगा रही हूँ इनमें मैंने एक एक इंच एक्स्ट्रा ऐड किया है। दोनों साइड से हाफ हाफ इंच सिलाई में जाने के बाद फिटिंग हमारी उतनी ही आएगी जितनी हमें तैयार चाहिए उस हिसाब से। अब नीचे से दामन मैं थोड़ा सा खुला रखूँगी। अगर आप नॉर्मल दामन रखना चाहते हैं तो वो आपकी अपनी चॉइस है, उस हिसाब से भी बना सकते हैं। अब नीचे दामन तक मैं ये निशान लगाऊंगी चौक के लिए।
अब ये वाले जो निशान लगाए हैं इनको फॉलो करके एक्स्ट्रा फैब्रिक की कटिंग कर देनी है, क्योंकि फिटिंग के निशान लगाते हुए सिलाई के लिए हमने एक एक इंच एक्स्ट्रा फैब्रिक रख दिया है। ऐसे शर्ट की कटिंग मैंने कर ली है। अब फ्रंट साइड से आर्म होल को हाफ इंच तक डीप कट करूँगी। बैक साइड से नेक की चौड़ाई मैंने तीन इंच और लंबाई ढाई इंच रखनी है। आपने ये लंबाई और चौड़ाई अपने नाप के हिसाब से रख के कटिंग करनी है। बैक साइड के नेक पे अरे पट्टी लगा के स्टिच करूँगी और फ्रंट साइड से मैं नेक को राउंड शेप दूँगी। नीचे ये नेक लाइन है एम्ब्रॉयडेड, सेंटर में पर्स लगा दूँगी। आप अपनी पसंद के हिसाब से भी नेक डिज़ाइन कर सकते हैं। मैं आपको नेक बनाना नहीं बताऊंगी, अगर मैंने आपको इस वीडियो में बताया तो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। बहुत सी cutting and stitching की वीडियो में मैं आपको राउंड नेक बनाना बता चुकी हूँ। बैक साइड पे ये वाली पट्टी मैं वी शेप में इस तरह से लगाऊंगी। ये आप पहले इस तरह से रख के निशान लगा लें, उसके बाद आप स्टिच करें ताकि एक जैसी आए।
अब पट्टी के दोनों किनारों पे सिलाई लगा लूँगी। बैक साइड पे ये वी शेप पे पट्टी अटैच की है और फ्रंट साइड से नेक को मैंने राउंड शेप पे स्टिच किया है। नेक लाइन के सेंटर में पर्स लगा दूंगी। शर्ट के दामन पे मैं डिज़ाइन बनाऊंगी शटल लेस के साथ। आप चाहें तो सिर्फ शटल लेस भी लगा सकते हैं। फ्रंट और बैक पे दोनों साइड पे मैं डिज़ाइन बनाऊंगी। ये फैब्रिक लिया है जिसकी चौड़ाई डेढ़ इंच है। दोनों साइड से इसको मैंने फोल्ड करके प्रेस कर लिया है। अब दोबारा से मैं इसको फोल्ड करके किनारे पे सिलाई लगाऊंगी। दो मुख्तलिफ़ कलर की मैंने ये पट्टियाँ बना के दामन पे लगानी है। ऐसे पट्टी को स्टिच करने के बाद ढाई ढाई इंच तक कट कर लूँगी। ऐसे कट करने के बाद इस तरह से फोल्ड करके प्रेस कर लूँगी। फ्रंट और बैक के दामन के लिए जितने मुझे चाहिए थे उस हिसाब से मैंने इनको बना के प्रेस कर लिया है। अब पहले मैं फ्रंट साइड पे शटल लेस लगाऊंगी।
पहले आपने ऐसे दामन पे शटल लेस स्टिच कर लेनी है, अगर ये डिज़ाइन बना रहे हैं तो। उसके बाद ये वाले जो हमने ट्रायंगल प्रेस किए हैं, इनको तकरीबन दो दो इंच का गैप छोड़ के लगाना है। तो इस तरह से हमने इनको उल्टा रखना है लेस के किनारे पे और स्टिच करना है। ये सेंटर में मैं दो दो इंच का गैप छोड़ के लगा रही हूँ। इस तरह से ये ट्रायंगल मैंने अटैच कर दिए हैं दो दो इंच का गैप छोड़ के। अब पलटा मैंने स्टिच करना है। पहले जो हमने सिलाई लगाई हुई है उसको फॉलो करके ऊपर पलटा रखना है और पलटे के किनारे पे सिलाई लगा देनी है। फ्रंट और बैक पे मैंने इस तरह का डिज़ाइन बना के पलटे को प्रेस कर दिया है। अब मैं हाथ की मदद से तुरपाई करूंगी। आप चाहें तो मशीन के साथ सिलाई लगा सकते हैं। बैक साइड पे मैंने शटल लेस नहीं लगाई, सिर्फ ट्रायंगल से ये डिज़ाइन बनाया है। आप अगर शटल लेस नहीं लगाना चाहते तो सिर्फ ये ट्रायंगल भी लगा सकते हैं। पलटे को मैंने तुरपाई कर ली है। फ्रंट और बैक पे ये डिज़ाइन इस तरह से आया है जो बहुत ही खूबसूरत लुक दे रहा है। अब मैंने ऊपर आर्म होल से लेके नीचे चौक तक फ्रंट साइड पे पाइपिंग लगानी है और बैक साइड पे मैंने शटल लेस के साथ पलटा लगाना है। बैक साइड पे मैंने दामन से लेके आर्म होल तक शटल लेस और पलटा लगाना है और फ्रंट साइड पे मैंने पाइपिंग लगानी है। फ्रंट साइड पे पाइपिंग लगाई है, बैक साइड पे पलटे के साथ शटल लेस लगाई है। ये पाइपिंग के एक्स्ट्रा फैब्रिक को ऐसे फोल्ड करके प्रेस कर दिया है। अब मैं हाथ की मदद से तुरपाई करूंगी। आप चाहें तो मशीन के साथ सिलाई भी लगा सकते हैं। तो इस तरह से देखिए मैंने दोनों साइड से तुरपाई कर ली है। अब कमर की सिलाई लगानी है। लंबाई में कमर की सिलाई मैं बारह इंच तक लगाऊंगी, तो इस तरह से मैं बारह इंच तक निशान लगाऊंगी लंबाई में। अब मैंने पाइपिंग वाली साइड नीचे रखनी है और जो शटल लेस वाली साइड है बैक साइड वाली, वो पाइपिंग के किनारे पे रख के सिलाई लगानी है। इसके नीचे हम कोई एक्स्ट्रा फैब्रिक नहीं लगा रहे, इसी फैब्रिक को पाइपिंग के किनारे पे रख के सिलाई लगाऊंगी, नीचे जो बारह इंच तक निशान लगाया है वहाँ तक।
ये एंड में आपने सिलाई को पक्का कर लेना है ताकि यहाँ से उधड़े नहीं। दोनों साइड से कमर की सिलाई मैंने लगा ली है। पाइपिंग नीचे वाली साइड पे आ गई है और ये शिटर लेस ऊपर वाली साइड पे है। अब मैंने स्लीव्स अटैच करने हैं तो स्लीव्स मैंने लंबाई में इक्कीस इंच तक कट कर लिए हैं। फ्रंट वाली साइड पे मैंने सेम जैसे दामन पे डिज़ाइन बनाया है वैसे ही डिज़ाइन बनाया है। अब स्लीव्स को फिटिंग की सिलाई लगाऊंगी। अब मैंने स्लीव्स को शर्ट के साथ जोड़ देना है। स्लीव्स अटैच करने के बाद शर्ट को मैंने प्रेस कर दिया है। नेक के सेंटर में पर्ल्स लगा दिए हैं। ये साइड पे आप पिंटेक्स देख सकते हैं, मैं आपको नज़दीक से दिखाती हूँ। दोनों साइड पे बहुत ही खूबसूरत लुक दे रही हैं। स्लीव्स पे मैंने सेम दामन की तरह डिज़ाइन बनाया है, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। ये मैं आपको साइड से दिखाती हूँ। ऊपर आर्म होल से लेके नीचे दामन तक मैंने बैक साइड पे शीटर लेस के साथ पलटा लगाया है और फ्रंट साइड पे पाइपिंग लगाई है। दामन का डिज़ाइन भी बहुत ही खूबसूरत लुक दे रहा है। ट्रायंगल के साथ शीटर लेस मैंने सिर्फ फ्रंट साइड के दामन पे अटैच की है, बैक साइड पे मैंने सिर्फ ट्रायंगल्स लगाए हैं। यहाँ पे आप बैक साइड की लुक देख सकते हैं। इस तरह से कि मैंने पिंटेक्स डाल के ऊपर वी शेप दी है जो बहुत ही खूबसूरत लुक दे रही है। इंशाल्लाह ये kurti आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। ये शर्ट डिज़ाइन आप इस ईद पे बना सकते हैं, गर्मियों के ड्रेस पे बना सकते हैं। तो वीडियो को आपने लाइक एंड शेयर करना है। चैनल पे नए तो चैनल को SUBSCRIBE कर दें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।